नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे, यदि मेष राशि का मंगल आपके चतुर्थ भाव में है तो उसके जो मिलने वाले परिणाम होंगे वो किस प्रकार के होंगे, सभी के बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि का मंगल हर एक भाव में, कुंडली में करीब बारह भाव होते हैं, तो हर एक भाव में यदि मेष राशि का मंगल है तो इसके जो मिलने वाले परिणाम होंगे कुंडली में वो किस प्रकार के होंगे, इसके संदर्भ में वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि यदि मेष राशि का मंगल चतुर्थ भाव में है तो उसके मिलने वाले परिणाम किस प्रकार के हो सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि कुंडली दी गई है और यहाँ पर एक जो अंक है वहां पर मंगल दिखाया गया है। तो वह जो खाना है, वह जो घर है, वह जो स्थान है, उसे चतुर्थ स्थान कहा जाता है। और जहां पर दस अंक लिखा गया है, इस कुंडली में अगर देखें तो जहां पर दस अंक लिखा गया है वह जो स्थान है उसे प्रथम स्थान कहा जाता है या फिर उसे लगन स्थान भी कहा जाता है। मतलब यह जो कुंडली है उसके आधार पर आप देखकर कह सकते हो कि ये मकर लगन की कुंडली है जिसके चतुर्थ स्थान में मेष राशि का मंगल है। तो यह जो अगर स्थिति है किसी भी कुंडली में, तो यह जो मंगल है उसके जो मिलने वाले परिणाम होंगे वो किस प्रकार के होंगे। हालांकि यह जो कुंडली है इसमें बाकी के जो ग्यारह ग्रह है वो दिखाई नहीं गए हैं। अगर वो दिखाई देते हैं तो फिर थोड़ा सा कंफ्यूजन आपके मन में बढ़ सकता है। और अपना जो वीडियो का विषय है वो मेष राशि के मंगल चतुर्थ भाव का है, इसी वजह से बाकी के जो ग्रह है वो दिखाई नहीं दिए या फिर नहीं दिखाए गए हैं। तो जैसे कि यह जो अगर मंगल आपके दश आपके चतुर्थ भाव में है तो आपका जो लगन है वो मकर लगन है। मकर लगन में चतुर्थ भाव में मेष राशि का मंगल है। तो यहाँ पर दो तीन बातें हैं वो जान लें थोड़े आवश्यक है। जैसे कि आप जानते हो कि मंगल की दो राशियां हैं, एक मेष राशि है, दूसरी वृश्चिक राशि है। तो अगर आप गिनती करते हो तो यहाँ पर जो वृश्चिक राशि है वो ग्यारहवें स्थान में आती है या फिर लाभ स्थान में आती है। तो लाभ स्थान में वृश्चिक राशि है, आठ अंक आप देख सकते हो, और चतुर्थ भाव में मेष राशि है जो कि मंगल की, दोनों भी राशियां हैं वो मंगल की राशियां हैं। तो ज्योतिषीय भाषा में भाषा में अगर देखा जाए तो मकर लगन में चतुर्थ भाव में चतुर्थेश और लाभेश है स्वयं की राशि में। इसका मतलब मकर राशि, मकर जो लगन है, इस मकर लगन के लिए चतुर्थेश जो है मंगल वो स्वयं की राशि में है, मेष राशि में। तो उसके जो मिलने वाले परिणाम होंगे वो किस प्रकार के होंगे। सबसे पहले चतुर्थ भाव से हम देखते क्या है उसके ऊपर थोड़ा सा विचार करेंगे। चतुर्थ भाव से घर का जो सुख है वो देखा जाता है, घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो इंटरेक्शन है वो किस प्रकार की होगी वो देखा जाता है। घर का सुख मिलना, जैसे कि फैमिली का सुख मिलना वो किस प्रकार के होते हैं, फैमिली के बॉन्डिंग है वो किस प्रकार के है, फैमिली के जो लोग हैं वो किस प्रकार के हैं। उसी प्रकार आपका खुद का घर होना, खुद की वास्तु होना, या फिर आपकी जो अंतस्थ जो बात जो, जो जीवन है वो किस प्रकार से बीतेगा उसके बारे में। और यह जो आपके कुंडली में लाभ स्थान का जो मतलब लाभ स्थान में भी वृश्चिक राशि आते हैं तो प्रत्यक्ष लाभ आपको किस प्रकार से मिलेंगे, आपके जो मित्र परिवार होंगे वो किस प्रकार के होंगे, आपके जो छोटे भाई होंगे, भाई या फिर बहन, उनके साथ आपके रिलेशन किस प्रकार के होंगे, सभी के बारे में वो जो बातें हैं वो चतुर्थ भाव के जो मेष राशि का मंगल है उससे देखी जा सकती है। तो उसके मिलने वाले परिणाम किस प्रकार के होंगे। सबसे पहले अगर चतुर्थ भाव में मंगल है तो जो व्यक्ति होते हैं उनके दिमाग में यही प्रश्न आता है कि वो जो कुंडली है वो मांगलिक है। देखिए ये जो बातें हैं मांगलिक है या फिर मांगलिक नहीं है, इसे थोड़ा सा बाजू में रखिए क्योंकि उसके जो मायने हैं वो थोड़े अलग होते हैं। मेष राशि का ये तो सही बात है कि मेष राशि का अगर मंगल है तो वो मांगलिक है, लेकिन जो उसके जो मिलने वाले परिणाम हैं वो काफी एक्सट्रीम लेवल तक नहीं मिलते जब तक कि इस इस भाव में कोई अन्य ग्रह नहीं आता। मतलब अगर चतुर्थ भाव में मंगल है और उसके त, उसके साथ उस ग्रह के साथ मंगल के साथ यदि शनि है, रवि है, राहु है, केतु है, हर्षल, नेपच्यून, ये जो ग्रह है, ये ग्रह अगर इस मंगल के युति में है तो फिर वो जो कुंडली है वो मांगलिक कहलाएगी और उसका जो परिणाम है वो विवाह सुख पर मिल सकता है। लेकिन इसके आगे भी थोड़ा विचार है कि शुक्र का विचार क्या है, सप्तमेश किस प्रकार का है, उसके बाद कोई भी प्रेडिक्शन तैयार होता है। सिर्फ और सिर्फ मंगल आपके किसी भी कुंडली में चतुर्थ भाव में है उससे विवाह सुख पर कोई गहरा असर नहीं पड़ सकता। हालाँकि इसके जो परिणाम है वो शुभ फलदायी ही हो सकते हैं। जैसे कि अगर चतुर्थ भाव में मेष राशि का शुक्र है तो वे जो लोग होते हैं उनका उनकी जो फैमिली होती है वो थोड़ी सी डिसिप्लिन होती है, खुद के बलबूते पर वे जो लोग होते हैं वो आगे बढ़ने वाले होते हैं। घर पर इनका जो कल्चर होता है वो थोड़ा सा अलग होता है। मतलब नॉर्मली हम ये देखते हैं कि फैमिली में उनके जो म्यूचुअल जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छे होते हैं, यहाँ पर भी अच्छे होते हैं, लेकिन आ, मतलब मेष राशि का अगर मंगल चतुर्थ भाव में है तो वे जो लोग होते हैं थोड़े से डिसिप्लिन होते हैं, थोड़े से प्रैक्टिकल होते हैं, अपने सोच विचार से आगे चलने वाले होते हैं। इनका जो घर का जो वातावरण होता है वो थोड़ा सा अलग देखा जाता है। इनकी जो माता जी होते हैं वो थोड़ी सी स्ट्रिक्ट होते हैं, थोड़े से डिसिप्लिन होती है, थोड़ी सी ओवर पावर होते हैं और घर पर इनका जो प्रभुत्व होता है वो ज़्यादा देखा जाता है। मतलब नॉर्मली हम माँ की जो इमेज होती है वो इस प्रकार से देखते हैं कि वो बहुत ज़्यादा कोमल होती है, तो बहुत ज़्यादा प्रेम करती है। अब यहाँ पर भी प्रेम होता है लेकिन सख्त होती है, काफ़ी ज़्यादा सख्त होती है। मतलब इनको हमेशा लगता है, इनके माता जी होते हैं उनको हमेशा यह लगता है कि अपने जो बच्चे हैं वो आगे बढ़ने चाहिए, जीवन में कुछ करना चाहिए, उन्होंने करना चाहिए, करियर ओरिएंटेड होने चाहिए और जीवन में इस प्रकार से कोई उनकी जो इमेज होनी चाहिए कि जिसकी वजह से वो खुद भी प्राउड फील करे। तो इस प्रकार इसी वजह से इनकी जो माता जी होती है उस थोड़ी सी स्ट्रिक्ट होती हो सकती है, डिसिप्लिन होती है। और सबसे महत्वपूर्ण बात जो कि आजकल के दिन बहुत ज़्यादा वो प्रश्न पूछा जाता है कि मेरा खुद का घर होगा या नहीं। तो यदि चतुर्थ भाव में यदि मंगल है तो आपका खुद का घर होना, खुद की वास्तु होना ये करीबन तय होता है। इसमें किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस नहीं आती। उसी प्रकार यदि चतुर्थ भाव में मेष राशि का मंगल है तो भाई बहनों का सुख मिलना काफी अच्छा था। भाई बहन जो होते हैं वो काफी मददगार होते हैं, उनसे आपको कुछ अच्छी तरह से हेल्प मिल सकते हैं। आपके जो मित्र परिवार है वो भी काफी अच्छे तरीके से मिल, मिलते हैं या फिर उनसे आपको काफी अच्छी मदद मिलती है। हालांकि मित्र परिवार भी अच्छा होना काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। लाभ के बारे में भी आपको लाभ काफी अच्छे तरीके से मिल सकते हैं। तो करीबन चतुर्थ भाव में सिर्फ मंगल यदि मेष राशि का है तो इसके जो मिलने वाले परिणाम होते हैं वो काफी अच्छे होते हैं। अब यहाँ पर अगर मेष राशि का मंगल यदि चतुर्थ भाव में है तो ये जो मंगल है वो मंगल की तीन दृष्टियां होती है, चतुर्थ, सप्तम और अष्टम। यदि आपके चतुर्थ भाव में यदि मेष राशि का मंगल है तो चतुर्थ दृष्टि से यह आपके सप्तम भाव को देखेगा। तो यहाँ पर होगा क्या कि आपके आपको मिलने वाला जो भी आपका जीवन साथी होगा वह आपके ऊपर थोड़ा सा ओवर पावर हो सकता है या फिर उनका जो नेचर होता है वो थोड़ा गुस्से वाला हो सकता है। उसके आगे आपके वैवाहिक जीवन पर यह जो मेष राशि का मंगल है वो ज्यादा असर नहीं करेगा, ये बात थोड़ा जान लीजिए। उसी प्रकार यह जो मंगल है दशम दृष्टि से आपके दशम भाव को देखेगा तो जहां पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहां पर के जो लोग होंगे उनके साथ आपकी ज्यादा नहीं जमेगी। वहां पर के जो आपके सहकर्मी होंगे, आपसे ऊपर जो काम करने वाले होंगे, उनके साथ आपकी ज्यादा नहीं जमेगी। बस यही बात होती है। और दूसरी ज्यादा महत्वपूर्ण बात, आप बहुत ज्यादा नौकरी या फिर बिजनेस है उसमें चेंजेस लाते हो, यह भी बात थोड़ी होती है। अब ये जो मंगल है वो अष्टम दृष्टि से आपके लाभ भाव को देखेगा तो आपके जो छोटे भाई बहन होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है या फिर मित्र परिवारों में भी छोटी मोटी बातें हो सकती है। देखिए ये जो बातें हैं, जो तकरार होगी वो छोटी मोटे तौर पर होगी, लेकिन बड़े इसके कुछ अनुभव नहीं मिलेंगे। हालांकि देखा जाए तो चतुर्थ भाव में यदि मेष राशि का मंगल है वो वैसे देखा जाए तो शुभ फलदायी साबित होगा। अब यहाँ पर मेष राशि में करीबन तीन नक्षत्र आते हैं, अश्विनी, भरणी और कृतिका। अश्विनी नक्षत्र में यदि मंगल है तो वे जो लोग होते हैं वह काफी हमेशा आगे बढ़ने वाले होते हैं। इनके एक से ज्यादा मकान, खुद के घर, वास्तु हो सकते हैं, खुद की गाड़ी वगैरह होना, ये भी बात इनके लिए सफल होती है या फिर ये भी बात, बात इनकी पॉसिबल होती है। लेकिन खुद का घर होना यह करीबन तय हो जाता है। अब यहाँ पर यदि ये मंगल जो है, यह मंगल यदि कृतिका नक्षत्र में है तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। घर में किसी भी प्रकार की बाधा आने या आना या फिर एक्सीडेंट होना, कभी कभी होता होता है कि घर को आग लगना या फिर घर में चोरी होना, इस प्रकार की बातें हो सकती है यदि मंगल कृतिका नक्षत्र में है मेष राशि में। और यदि इसके साथ कोई अन्य पाप ग्रह है, जैसे मैंने पहले गिनवाए कि यदि इस मंगल के साथ राहु है, शनि युति में है या फिर केतु है या फिर हर्षल नेपच्यून, इस प्रकार के यदि ग्रह है तो जो मैंने बात की कि घर में थोड़ी सी जो प्रॉब्लम वाली बातें होती है वो हो सकते है। घर का जो वातावरण होता होगा वो काफी अलग तरह से होगा। घर मतलब व्यक्ति है वो घर में ज्यादा उनकी नहीं जमेगी या फिर घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटे मोटे बातों के, तो ये जो बातें हैं, ये जो प्रॉब्लम है वो उनके साथ हो सकती है यदि इस मंगल के साथ कोई अशुभ ग्रह है। लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो चतुर्थ भाव में यदि मेष राशि का मंगल है तो कोई बड़े प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन बिल्कुल नहीं आएंगे और जो शादी ब्याह का मामला है उसमें जिस तरह से हम इस मंगल को बहुत ज़्यादा वेटेज देते हैं उससे ज़्यादा कुछ फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो मेष राशि का मंगल चतुर्थ भाव में है। यदि आपकी आ, आ, मकर लगन की अगर कुंडली है तो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपके इसके संदर्भ में विचार क्या है, आपके अनुभव क्या है, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। इसी प्रकार से हमने और एक नया चैनल लॉन्च किया जिसका नाम है कुंडली अभ्यास। इसमें कुंडली के बारे में बहुत ज्यादा डिटेल में बताया गया है, पूरी कुंडली किस तरह से अभ्यास करनी है, उससे जो निकलने वाले प्रेडिक्शंस होते हैं वो किस प्रकार के होते हैं, उसके संदर्भ में भी विचार किया गया है। चैनल की जो लिंक लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, चैनल पर जरूर जाना और आपकी जो अभिप्राय है वो भी कमेंट बॉक्स में जरूर दे, दे, देना। और आज का ये जो वीडियो है वो आपको कैसे लगा जरूर बताना और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।